तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है। बोला है a particle moves along the curve, ठीक है, ये कर्व दे रखा है अपने को। Find the point on the curve at which the y coordinate is changing eight times as fast as x coordinate, ठीक है। तो मतलब जिस जिस स्पीड से x-coordinate चेंज हो रहा है उससे जस्ट एट टाइम्स, मतलब अपने को बोला है कि d y by d t क्या होना चाहिए, एट टाइम्स फास्ट ऑफ, मतलब एट टाइम्स एट टाइम्स ज़्यादा फास्ट होना चाहिए x-coordinate के, ठीक है। तो और अपने को इक्वेशन क्या दे रखी है, six y is equals to x cube plus two, ठीक है, और एक ये चीज़ दे रखी है अपने को। तो चलो इसको पहले डिफ्रेंशिएट करते हैं, देखो क्या बनता है। सिक्स कांस्टेंट है, वाई का डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या बन जाएगा, d y by d t is equals to x cube का डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, और क्या आ जाएगा साथ में d x by d t, और प्लस टू का करोगे तो जीरो, ठीक है। अब देखो ये थ्री से सिक्स काटोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वाइस, तो यहाँ आ जाएगा two d y by d t is equals to x square into d x by d t, ठीक है। अब देखो ऊपर जो इक्वेशन दी है उसकी मदद लेते हैं। अपने को d y by d t की वैल्यू दे रखी थी eight times d x by d t, तो पुट करो क्या हो जाएगा, two into eight into d x by d t is equals to x square d x by d t into d x by d t, ठीक है। तो देखो कुछ कट रहा है, हाँ sir d x by d t से d x by d t cut गया। तो देखो यहाँ से अपना एक्स स्क्वायर क्या आ गया, अपना एक्स स्क्वायर आ गया सिक्सटीन। देखो ये बनी है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। तो यहीं से आपको समझ में आना चाहिए कि एक्स की भी दो वैल्यू आएंगी, वाई की भी दो वैल्यू आएंगी। तो ये जिस कोऑर्डिनेट की बात कर रहा है ना, ऐसे दो कोऑर्डिनेट होंगे, ठीक है। तो देखो एक्स यहाँ पे क्या आ गया अपना प्लस माइनस फोर सिंपल। अब वाई निकाल लो किस इस इक्वेशन में पुट करके अपना वाई भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो बताओ जब अपन एक्स इक्वल्स टू फोर रखेंगे तो वाई क्या आएगा अपना, रख के देखते हैं। एक्स जब अपना फोर है तो वाई क्या आएगा, वाई आ जाएगा अपना six y is equals to x जगह फोर रखेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर प्लस टू, और यहाँ आ जाएगा six y is equals to sixty four plus two is sixty six, और वाई आ जाएगा अपना यहाँ पे इलेवन। और देखो और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आ जाएगा अपना एक्स इक्वल्स टू जब हम माइनस फोर रखेंगे तो देखो क्या बनेगा, तो यहाँ आ जाएगा six y is equals to minus sixty four plus two, और यहाँ पे देखो six y is equals to आ जाएगा माइनस सिक्सटी टू। तो अब काट तो देखो कितना हो जाएगा, टू टाइम्स काटोगे तो minus thirty one by three आ जाएगा, है ना। तो अपना देखो कोऑर्डिनेट्स क्या क्या आ जाएंगे, अपने कोऑर्डिनेट्स क्या क्या आ जाएंगे, कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे। पहला तो आएगा जब हम माइनस फोर रखेंगे तो minus thirty one by three आ जाएगा, और दूसरा जब हम पॉजिटिव फोर रखेंगे तो अपना आ जाएगा इलेवन, ठीक है। तो ये हो गए अपने आंसर्स।